दोस्तों, मैं Pt Subhash chand mishra, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप सबके लिए लेकर आया हूं vastu plant की विशेष जानकारी। दोस्तों, यह जो प्लांट है घर के अंदर कौन सी दिशा में लगाना चाहिए, इसका लाभ क्या है और किस विधि के अनुसार लगाना चाहिए, इन सब की जानकारी आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाला हूं। दोस्तों, इस चैनल के अंदर जो भी वीडियो मैं आपके पास तक भेजता हूं वो सभी vastu plant दिशानुकूलित सही दिशा में और अच्छी विधिवत विधि पूर्वक अगर आप लगाते हैं तो आपके घर में आश्चर्यजनक लाभ होगा ही होगा, निश्चित है। सभी वास्तु दोषों का निवारण होगा। दोस्तों, तो अब चलते हैं इस पौधे को कहाँ लगाना है। दोस्तों, यह जो पौधा है यह सेकुलेंट प्लांट है और इसका कलर के अनुसार इस पौधे को आप अपने घर में साउथ ईस्ट के कोने में अग्निकोण में लगाएं। अग्निकोण में लगाने से आपके घर के सभी वास्तु दोषों का निवारण होगा। घर के अंदर एनर्जी मिलेगी, सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होगा और आपके घर में धन की वृद्धि होगी, धन में बरकत होगा। दोस्तों, अगर आप अपने घर में किसी भी तरह से विशेष रूप से अगर आप परेशान हैं, सब कुछ होते हुए भी आपके जीवन में कमियां महसूस हो रही हैं, तो इस प्लांट को आप अग्निकोण में लगाएं। अग्निकोण में लगाने से आपके घर के सभी दोषों का निवारण होगा, आपके परिवार में सामंजस्य होगा और आपके किचन में, किचन की दिशा अग्निकोण होती है और इस प्लांट का कलर भी लाल है। दोस्तों, इसीलिए इस पौधे को आप अग्निकोण में लगाएंगे, आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा रहेगा। दोस्तों, यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें।